नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा, स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर हम आपको हमेशा ऐसी ऐसी जानकारी देंगे, देते हैं जो आपको, अब मैं ये तो नहीं कहूँगा कि भी किसी ने नहीं दी, बाकी प्राय मेरे निगाह में नहीं आई कि भी किसी ने दी हो। मेरे कहने का मतलब ये है कि होम्योपैथिक के अंदर दवाई कोई मायना नहीं रखती, मायना रखती है पोटेंसी निर्णय। होम्योपैथिक एक ऐसी तिलिस्म चिकित्सा है कि ये हर एक के बस के अंदर बड़ी मुश्किल से आती है। काफी जहाँ देखते हैं कि <clears throat> डॉक्टरों का आता है यूट्यूब के अंदर अनुभव दो साल, अनुभव तीन साल। अरे अनुभव दो साल तीन साल क्या, हमको सत्तावन साल हो गए, तब भी हम इसका एक वो नहीं पकड़ पाए। दस बार भी जन्म लेंगे ना तो भी इसको नहीं समझ पाएँगे। लेकिन फिर भी अनुभव का बहुत फर्क पड़ता है। बाकी कोई अगर ये कह दे कि मेरे को इतने साल का अनुभव है, मेरे बराबर कोई नहीं है, तो इतनी ऊँची बात नहीं करनी चाहिए। जो चिकित्सा ऐसी तिलिस्म है कि दस साल तक दो तीन जन्म लो तो भी तुम नहीं समझ सकते, तो क्या समझोगे? हम्म। हर चिकित्सा में, हर ज्ञान में, हर विज्ञान में ये नियम लागू होता है। तो होम्योपैथिक में पोटेंसी निर्णय मायना रखता है और इसमें जो अचरज की बात है वो मैं आपको बताऊँगा। देखो, अगर किसी रोगी का ब्लड प्रेशर हाई रहता है तो उसके लिए बहुत अच्छी दवा विस्कम एल्बम मदर टिंचर या एक पेटेंट आता है विस्कम पेंटाकरण के नाम से या विस्कम एल्ब मदर टिंचर, ये देने से हैं बीपी जो हाई है वो शांत हो जाता है, कम हो जाता है। अब किसी का बीपी लो रहता है तो उसकी दवा भी विस्कम एल्ब है, लेकिन वो तीस पोटेंसी में है। अब बताओ, एक ही दवा बीपी लो वाले के भी काम आती है, हाई वाले के भी काम आती है। ये एक बहुत ही चिकित्सक को कुछ दवाइयां ऐसी है जिनके बारे में जानना अति आवश्यक है। और ऐसा क्यों होता है ये मैं आपको बताता हूं कि मदर टिंचर के अंदर मूल दवा का ज्यादा मात्रा होता है तो वो बीपी को कम करता है। पोटेंसी के अंदर, तीस पोटेंसी के अंदर एल्कोहल ही होता है। कोई दवा का कुछ भी परसेंट नहीं देता, तीन पोटेंसी के बाद ही गायब हो जाता है। इसलिए जब इसकी प्रूविंग हुई तो दोनों लक्षण सामने आए, तो लो वाले के भी आए तीस पोटेंसी के अंदर और हाई वाले के आए मदर टिंचर के अंदर। इसी तरह एक दवा है ओपीएम। ओपीएम का मिलता नहीं है, और आज से चालीस साल पहले ओपीएम का मदर टिंचर मैंने खुद ने खरीदा जयपुर से, राजस्थान होमियो स्टोर से। उस वक्त सरकार की इतनी शक्ति नहीं थी। प्योर अफीम का आज अफीम को ढूंढने से भी नहीं मिलता।
तो अगर मिलता है तो लोग उसका दुरुपयोग करते हैं। इस वजह से इस चीज़ के ऊपर बैन है। सब नशेड़ी हो जाते हैं। तो जो ओपियम अफीम से बनी हुई दवा है तो उसका मदर टिंचर आपको नहीं मिल सकता, क्योंकि अब उस वक्त शुरू शुरू में इतना वो सरकार का ध्यान नहीं था। पोटेंसी ही आपको मिलेगी। तो अफीम खाने वाला आदमी जो भी है, उसका चेहरा काला हो जाता है। यानी कि अफीम का जैसा रंग है ना, वैसा वो आदमी को बना देती है, अगर उसने खुराक नहीं खाई तो। और उसमें गुण जो है, जो एक मोठ के दाने के बराबर अफीम का सेवन करते हैं, जैसे जैसलमेर, बाड़मेर, उधर बहुत सेवन करते हैं, और वो लोग ऊँटनी का दूध पीते हैं। तो जो इसका सेवन करता है नशे की चीज का, और ऊपर उसको प्योर दूध और दही मिलता है, तो वो असीम शक्ति पैदा करता है आदमी में, उसकी सेक्स पावर बढ़ाता है और बढ़ाता है, खूब लंबी आयु देता है। लेकिन यहाँ शुद्ध पानी पीने को नहीं मिलता, भूंगड़े खाने को नहीं मिलता, और लोग अफीम टिका रहे हैं मुंह के अंदर, तो काले होके और बीमार होके मर जाएंगे। अफीम का जो स्वभाव है वो खाने वाले को कब्जी करता है, यानी कि अगर अच्छी खुराक नहीं खाए ना, दूध और दही, तो चार दिन तक भी दस्त नहीं आती। इतना कॉन्स्टिपेशन अफीम करता है, ये उसका स्वभाव है। तो होमियोपैथिक में इसको शक्तिकृत किया, 200 पोटेंसी या 30 पोटेंसी जो भी।
तो जिनको इस तरह की कब्जी होती है, दो तीन दिन तक मल नहीं आता, गांठ गांठ आता है, ओपियम 200 की खुराक देने से उसको दस्त आने लग जाता है। शक्तिकृत होने के बाद। इसलिए कब्जी वाले रोगी को हफ़्ते में 200 पोटेंसी का ओपियम ले लेना चाहिए। और जिनको लगातार कब्जी है तो ओपियम 30 और नेट्रम म्यूर 30 दोनों को मिला के दिन में तीन बार एक महीना ले लें, कब्जी खत्म हो जाएगी। अब सवाल ये है कि इसके अलावा और जो दवाई है, जैसे एक दवाई है कैक्टस ग्रैंडिफ्लोरस, जो अपने ये थुअर होता है इससे बनती है, कैक्टस ग्रैंडिफ्लोरस बहुत अच्छी हार्ट की दवा है और हृदय रोगों में ही काम आती है अधिकतर, उसके अलावा भी काम आती है। तो ये जो दवा है कैक्टस ग्रैंडिफ्लोरस, तो जो पेटेंट हाई ब्लड प्रेशर को कम करने वाले हैं उनके अंदर भी ये है। और जिनका बीपी लो हो जाता है तो इसका मदर टिंचर पिलाने से ठीक हो जाता है। अब बताओ, इधर से पूंछ पकड़े या इधर से मुँह पकड़े, क्या करे आदमी? होम्योपैथिक में ऐसी बहुत सी दवाइयाँ हैं जो उल्टा पुल्टा दोनों काम करती है। तो उन दवाओं का प्रयोग बहुत सोच समझ करके करना चाहिए। इसी तरह मैं आपको एक और बता देता हूँ, जटिलताएँ बता रहा हूँ, ये आपको कोई डॉक्टर ने नहीं बताई ये बातें।
हाई ब्लड प्रेशर होने के बाद में जैसे 200 हो गया या 180 हो गया, अब उसको तुरंत कम करने के लिए एलोपैथिक के अंदर कैल्सी कार्ड का कैप्सूल चूसो, सुई से छेद करके जीभ में नीचो, या निकार्डिया का पाँच एम जी का कैप्सूल। देखो, आप अपने डॉक्टर की राय से करना, ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है, ये तो मेरे को पता नहीं, सब तरह की जानकारी है जो मैं बता रहा हूँ, क्योंकि वो पाँच छह मिनट में ही एकदम नीचे ले आता है। तो इसके अंदर भी डॉक्टरों के मतभेद हैं आपस में। वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ कि एक डॉक्टरों का पक्ष ये कहता है कि कैल्सीकार्ड या निकार्डिया इस तरह का कोई कैप्सूल दे करके जीभ में और पाँच छह मिनट में ही 220 को बीपी या 200 बीपी को नीचे लाना, एकदम हार्ट ब्लॉक होकर के रोगी की राम राम सत्य हो जाती है। ये एक रिस्क है। एक पक्ष के जो डॉक्टर हैं, एक पक्ष के जो डॉक्टर हैं का बीपी हाई है, एक कैप्सूल चूस लो, कोई नुकसान नहीं करता है, चूस लो तो कम हो जाता है। तो कम होने से देखो सब चीज बच जाती है, ब्रेन हेमरेज होना और होना, हार्ट हार्ट फट जाना, बीपी तो कम ही रहना अच्छा होता है। अब ये किस्मत खराब हो तो इस तरह का एकदम ब्लॉक किसी का हार्ट होता है, जो डॉक्टरों का अलग मत है। तो वो डॉक्टर क्या करते हैं कि उच्च रक्तचाप को कम करने के लिए गोली से उसको कम करते हैं। गोली से कम करते हैं तो थोड़ा वक्त लगता है, घंटा आधा घंटा, और इन कैप्सूलों से कम होता है पाँच मिनट के अंदर।
और ये भी होता है कि पाँच मिनट में कम होने के बाद में फिर बढ़ जाता है तो कैप्सूल कहाँ तक चूसोगे आप? क्योंकि ये बीमारी इस तरह की है। इसलिए आपको अगर बीपी ऊँचा नीचा होता है तो कोई देसी दवाई के चक्कर में न पड़ो और में न पड़ो। आपको हॉस्पिटल में एनी टाइम ड्यूटी डॉक्टर मिलेगा, वो आपका बीपी नाप लेगा। जो भी वो दवा लिखे खा लेनी चाहिए, या अपने डॉक्टर से। डॉक्टर मिलना और भगवान मिलना बहुत मुश्किल काम है। अगर किसी डॉक्टर से मिलने जाना है बड़े शहर में, पूरा दिन लग जाएगा आपको, तब जाकर के होगा। अब डॉक्टर भी क्या करे, उनका कोई दोष नहीं देता मैं। रोगी इतने हैं एक एक महीने के अपॉइंटमेंट लेने पड़ते हैं। वो डॉक्टर रात को 12 बजे तक रोगियों को देखता है, क्या करे, रोगी इतने हो गए। तो हाँ, मैं इसी तरह आपको और बता रहा हूँ कि पोटेंसी निर्णय एक सबसे बड़ी कला है होम्योपैथिक के अंदर। दवा कोई मायना नहीं रखती। एक दवा जैसे हाई ब्लड प्रेशर होने के बाद में, पहले मैं भी कैल्सी कार्ड चूस लेता था, नहीं जानता था इतना, लेकिन एड्रानेलिन तीस पोटेंसी जो होम्योपैथिक की दवा है, बीपी हाई होते ही एक खुराक एड्रेनालिन तीस की आप ले लीजिए। पंद्रह वो वो पाँच मिनट में अंग्रेजी कैप्सूल कम करता है तो रिस्क है, इसमें कोई रिस्क नहीं। और पाँच की जगह दस बारह पंद्रह मिनट के अंदर आपका पंद्रह बीस पॉइंट नीचे आ जाएगा। आप अपनी दवा लें और बाकी के उपाय करते रहें। एक बार आप खतरे से बाहर निकल जाएँ। एड्रेनालिन तीस का बार बार प्रयोग नहीं करना चाहिए। अब कई ऐसे रोगी हैं कि उनको कभी ऊँचा हो जाता है और कभी नीचा हो जाता है।
बड़ी मुश्किल है ये। भाई, या तो ऊपर ही ऊपर है ना तो वो उसका उपचार करता रहता है। अब कभी घट गया, कभी बढ़ गया तो इसी तरह शुगर के अंदर बहुत मुश्किल है। आप रोगी की शुगर कम होते ही वो खुश होता है, खुश न हो, वापस बढ़ जाती है। तो कम होए तो मीठा खाओ, उसको <laughs> लेबल पे लाओ। अधिक होती है तो किडनी फेल होती है। क्या करे आदमी? ये दोनों बीमारियाँ इस तरह की है और पाँच में दो तीन आदमी इसके पेशेंट हैं, डायबिटीज़ के और ब्लड प्रेशर के। तो मैं बता रहा था जटिलताएँ। देखो, वीडियो बड़ा बनता है, नहीं तो मैं और बहुत ज़्यादा बताता आपको। अभी मैं बात कर रहा था <clears throat> एड्रानेलिन तीस पोटेंसी बिल्कुल सेफ़ है अगर आप उसका सही उपयोग करते हैं तो। एक खुराक ले लीजिए, आपका बीपी कम हो जाएगा। उसके साथ ही चाय जैसा पानी बना करके एक कप पूरा एक नींबू निचोड़ दीजिए, वो भी एड्रानेलिन तीस के बराबर काम करता है। और घूंट घूंट रोगी को पिलाएँ। पंद्रह बीस पॉइंट कम होते ही खतरे से बाहर आदमी हो जाता। दिन में भी नींबू पानी और पिला सकते हैं। बहुत ज़रूरी हो तो तीन चार घंटे बाद फिर एड्रानेलिन तीस का एक और प्रयोग कर सकते हैं। इससे अधिक नहीं, क्योंकि <clears throat> फिर वो नुकसान करती है। अब जिनको कभी बढ़ गया और कभी घट गया तो वो बार बार एड्रानेलिन तीस को कैसे ले? अब इसके अंदर जो जटिलता है, वो मैं बताता हूँ, जो विस्कम एल्ब में है ना, वो ही ऐसे रोगी जो हैं, उनका बीपी सोचने मात्र से बढ़ता है, सोचने मात्र से घटता है। उनके दिमाग के अंदर ट्रेस भरा रहता है। और वो यूँ कहते हैं कि हमारे कोई कमी नहीं है। हम कोई की चिंता ही नहीं करते हैं, लेकिन वो झूठ बोलते हैं। आदमी के दो मन होते हैं।
एक तो ये होता है कि उसके कोई पैसे की कमी नहीं, मानते हैं इस बात को, लेकिन जैसे वो रात को सोता है उस पैसे को कहाँ ठिकाने लगाए, उसका दिमाग काम करता है। किसी को उधार दे तो डूब जाए, बैंक में जमा कराए तो काले धन में आता है, सोना खरीद के रखे तो चोर ले जाते हैं, जमीन का प्लाट खरीदते हैं तो कब्जा कर लेते हैं। तो उसके दिमाग में यही रहता है कि मैं इतने पैसे को कहाँ एडजस्ट करूं, तो उसका दिमाग सोचता रहता है और उसके साथ ही उसका बीपी ऊंचा नीचा होता है। अब जो मजदूरी करते हैं तो इनका दिमाग क्या काम करेगा? इनका दिमाग तो इतना ही सोचता है कि कल फिर मजदूरी पे जाना है, इसके आगे उनके पास उनके पास है ही नहीं, चोर उनके पास से क्या ले जाएंगे। तो ऐसे रोगियों को दो दवाइयां मैं बताता हूं जिनको सोचते कभी कम कभी ज्यादा, कभी कम कभी ज्यादा। एक दवा है जिंको बाइलोबा। जिंको बाइलोबा पांच छह बूंद मदर टिंचर पानी में सुबह, दोपहर और रात को ऐसे रोगियों को लेना चाहिए। बीपी नॉर्मल हो तो भी लेना चाहिए और बढ़ा हुआ भी है तो भी लेना चाहिए। ये क्या करेगा अंदर जाकर के जो ये बार बार घटता बढ़ता है इस प्रवृत्ति पर ब्रेक लगाएगा। तो ये महीना दो महीना ले, फिर अपने डॉक्टर से राय करें। <clears throat> जिंको बाइलोबा बहुत अच्छी दवा। और एक जो दवा है जो प्राय बहुत बढ़िया दवा है होमियोपैथिक में, लेकिन पता नहीं क्यों डॉक्टर कोई लिखते ही नहीं है। क्यों नहीं लिखते तो ये देखो मैं उनसे कैसे पूछूं भाई, आजकल की पढ़ाई के वो हम तो पुराने <laughs> बूढ़े आदमी हैं, हम क्या जाने इतना।
Aurum metallicum 200 पोटेंसी high blood pressure वाले को लेनी चाहिए, जो कि डॉक्टर लिखते नहीं हैं, क्योंकि जो लिखते हैं ना तो वो भी हमारे सामने आते हैं रोगी के ये ये दवा हमने को दी। औरम मेटेलिकम सोने से बनती है, लेकिन वो मिलती सब एक ही भाव है आपको बाजार के अंदर। तो बीपी हाई है, कोई का हाई रहता है तो ओरम मेटेलिकम 200 पोटेंसी दिन में तीन बार, यानी कि तीन तीन बूंद आधे कप पानी में 11 दिन ले। वो ऐसी दवा नहीं है ओरम मेटेलिकम की आपका बीपी को एकदम नीचे ले आएगी, नहीं लाएगी, आपको ताकत देगी, धीरे धीरे कम करेगी। इसमें जो खास लक्षण हैं ओरम मेटेलिकम का, कि रोगी सोचता है कि यार ये रोज रोज क्या होता है, इससे तो मर जाएं तो बेहतर है, वो परेशान हो गए, ये विचार आते हैं ऐसे रोगी को कि भगवान मैंने क्या बुरा किया किसी का, कहीं ऐसी बीमारी से तो अच्छा है कि मैं कहीं जाके तालाब में कूद पड़ूं, मर जाऊं तो अच्छा। ये ओरम मेटेलिकम का लक्षण है। बीमारी चाहे कोई भी क्यों न हो, आत्महत्या करने की इच्छा पैदा होना, हताश होने की इच्छा पैदा होना। और अगर ये लक्षण नहीं भी है तो भी हाई ब्लड प्रेशर का रोगी ओरम मेटेलिकम 200 लेगा, उसको 100% फायदा होगा, लेकिन सात आठ दस दिन लेना होगा और अपने डॉक्टर से 30 पोटेंसी ना ले। मैंने 30 पोटेंसी के लिए मना क्यों किया, देखो इसको मैं बताऊंगा तो मेरे को बहुत टाइम लगेगा, इसलिए Aurum metallicum 200 high blood pressure वाले को 10 दिन लेने के बाद अपना बीपी चेक कराए। ये एक बहुत बढ़िया ब्लड प्रेशर को कम करने की दवा है जिसको कोई डॉक्टर नहीं लिखते, और लिखते हैं तो वो डॉक्टर बहुत इंटेलिजेंट है। तो मैं फिर वहीं आ रहा हूं, फिर वहीं आ रहा हूं, मैं भूलता नहीं हूं कोई चीज को। एड्रानिल पे चल रहा था मैं, बीच में ओरम का भी बता दिया मैंने, एड्रानेलिन।
अब ये रोज घटता है, बढ़ता है, रोज घटता है, बढ़ता है तो एक तो जिंको बालोबा ये लेते रहें और एड्रानेलिन थ्री एक्स के अंदर टेबलेट आती है, उसकी बड़ी अगर है तो एक गोली, छोटी है तो दो दो टेबलेट सुबह, दोपहर और रात को कंटिन्यू आप एक महीना ले सकते हैं। वो आपके ब्लड प्रेशर को लो नहीं लाएगी और उसको कंट्रोल करेगी, बढ़ने नहीं देगी। ये एक एड्रानेलिन तीस पोटेंसी में तो आप एक दो खुराक का ही प्रयोग कर सकते हैं, नहीं तो नुकसान करेगी। और यही एड्रानेलिन थ्री एक्स के अंदर आप लगातार कंटिन्यू ले सकते हैं, एड्रानेलिन तीस को नहीं ले सकते। अब ऐसा क्यों होता है तो वो तो देखो महात्मा हैनीमैन जाने भाई, वो इस तरह की पहेलियों में उलझा के हमको चले गए हैं। तो बहुत से लोग डरते हैं कि एड्रानेलिन थ्री एक्स सिक्स एक्स भी आता है, ले सकते हैं, लेकिन थ्री एक्स ज्यादा बढ़िया होता है, जबकि विचूर्ण थ्री एक्स के अंदर दवा की मात्रा अधिक होती है। लेकिन ये होम्योपैथिक है, जो प्रूविंग के अंदर जो चीज आ गई वही सत्य है। तो इस प्रकार के रोगियों के लिए जो हाई ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज है, ये कितनी तरह की होती है, कितने तरह के ब्लड प्रेशर होते हैं और कितने ही कारणों की वजह से होते हैं, बहुत सुलझे हुए डॉक्टर से चिकित्सा करानी चाहिए। अन्यथा जो गोली एलोपैथिक डॉक्टर ने शुगर की और ब्लड प्रेशर की आपको लिखी है, भूल के भी न छोड़ें, भूल के भी न छोड़ें, वरना कभी भी आप खतरे में आ जाएँगे। ऐसे बहुत से नीम हकीम हैं, वैद्य हैं कि जब तुम मेरी दवाई खा रहे हो तो सब दवाइयां बंद कर दो, और कई मर जाते हैं बेचारे, क्या करें, क्योंकि उस वैद्य की दवा या हकीम की दवा तो काम करती नहीं है, वो जो काम कर रही थी दवा उसको बंद करा देते हैं। बाबा रामदेव ने बंद करा दी कि मेरी दिव्य मुक्ता बट्टी खाओ और उस गोली को मारो गोली, कहीं मर गए। आज का वीडियो इतना ही, फिर दूंगा। Thanks.